दोस्तों, जैसा कि कल मैंने वीडियो में बोला था कि क्विकली एक एनालिसिस करेंगे और वीडियो पोस्ट करने की कोशिश किया करूँगा। मेरे भाई दोस्त जो फर्स्ट टाइम वीडियो को देख रहे हैं, ये मेरा ट्विटर हैंडल है और यही मेरा जो है टेलीग्राम चैनल है, तो आप बन सकते हो, जुड़ सकते हो। अब आज क्या कामकाज किया है बड़े प्लेयर्स ने, एक बार वो देखते हैं। आ, रिटेलर पुट खरीद के गया, काल बेच के गया, सेम वही काम हुआ है जो मैंने कल वीडियो में शेयर किया था, एग्जैक्टली उसी पैटर्न पे। आप देखिए कि आज अच्छी खासी पुट लेके गए और काल बेच के गए हैं। नेट नेट बेसिस पे एफआईआई ने आज पुट जो है एक्यूमुलेट की है, लॉन्ग भी ऐड किए हैं इंडेक्स में, शॉर्ट भी आ, कुछ किए हैं, लेकिन तीस हज़ार कंट्रैक्ट अभी भी शॉर्ट साइड में है, कुछ स्टॉक फ्यूचर ऐड किए हैं। आ, पुट भी थोड़ी सी हल्की की है, इंश्योरेंस के लिए पुट साथ में रखी हुई है और इसका मतलब अभी भी अभी भी वोलाटाइल एक्सपायरी के चांसेस हैं। लेकिन Banknifty जैसा कि मैं आपसे शेयर कर रहा था, कल भी वीडियो में बोला था कि मेरा व्यू पॉजिटिव है। आज आप देखिए Banknifty ने आउट परफॉर्म किया निफ्टी को और अभी भी आ, कोई बहुत ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट नहीं है, आज तकरीबन दो परसेंट बढ़ के आया, फिर भी कंफर्टेबल है और अगले महीने में भी कोई खास ओपन इंटरेस्ट अभी डेवलप नहीं हुआ और पोजीशंस लॉन्ग साइड पे बन रही हैं, इसका भी आपको ध्यान रख ध्यान देना चाहिए। अब कल क्या हो सकता है, एफ आई आई के पास काल्स हैं दो लाख बयालीस हज़ार कंट्रैक्ट, चार लाख के लगभग पुट है और तीस हज़ार कंट्रैक्ट वह इंडेक्स में शॉर्ट साइड पे है। पोजीशन कंफर्टेबल है, एफ आई आई लॉन्ग लेके गया। कल भी आपको दोनों तरफ का वोलेटाइल मूव देखने को मिल सकता है। चलते हैं Option Chain पे। आ, निफ्टी क्या कर सकती है? एफ आई आई ने यहाँ उन्नीस तीन सौ पचास यहाँ पे कॉल ऐड हुई है, बाकी जगह अनवाइंडिंग हुई है, तो पुट जो है रिटेलर लेके गया, लेकिन कॉल हल्की हल्की बेच के गया, मतलब यहाँ पे कोई ख़ास एक्शन नहीं है निफ्टी में। 300 पे भी अभी 86 लाख कंट्रैक्ट हैं, सॉरी 86 लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट है, 250 200 हर जगह, तो 300 के आसपास जो है बंद हुई है। इवन 400 पे भी अनवाइंडिंग है, 450 पे भी अनवाइंडिंग है। निफ्टी कोई ख़ास मेजर मूवमेंट नहीं है। अगर कोई अच्छा गैप अप हो जाता है तकरीबन 100 पॉइंट का, तो तब आपको थोड़ी सी शॉर्ट कवरिंग मिलेगी, अदरवाइज जैसा आज सेशन आपने देखा सेम वैसा ही सेशन होगा। एक बात मैंने आपके साथ शेयर की थी कि 300 के ऊपर जाने की कोशिश होगी, एक डेढ़ डेढ़ करोड़ शेयर का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे बन चुका था 300 पे, तो वो जो है अनवाइंड हुआ अच्छा खासा, कुछ खास बढ़त नहीं हुई कल के मुकाबले, लेकिन पुट जो है रिटेलर लेके गया, तो नीचे की जो डाउन साइड है वो फिलहाल आपको कैप नज़र आएगी, नीचे फर्स्ट सपोर्ट 300 पे है, लेकिन अगर 280 के नीचे गई तो अगला जो पड़ाव होगा 200 250 का होगा, जो कल ब्रॉडर रेंज रह सकती है 200 से लेके 450 तक। हालांकि यहाँ पे अनवाइंडिंग है। अच्छा जो लेवल है रेजिस्टेंस का वो उन्नीस पाँच सौ पे है, जो मेजर रेजिस्टेंस जहाँ पे आप देख सकते हो, फील कर सकते हो। और पुट में भी अनवाइंडिंग है, यहाँ पे भी कुछ एडिशन नहीं है। 350 पे 300 पे ये, ये बताता है कि यहाँ पे जो रिटेलर जो है ये पुट खरीद के गया है, और बड़े प्लेयर्स वो यहाँ पे जो अनवाइंडिंग ये दिखा रही है कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करके गए हैं। निफ्टी में आपको अगर ऊपर के 450-500 की रेंज में अगर मिले तो यहाँ पे शॉर्ट बनता है, और अगर फ्लैट ओपनिंग मिले तो एक बार के लिए बाय बनता है 250-300 की रेंज में। लेकिन Banknifty जो है वो इंटरेस्टिंग मूव कल भी दे सकता है। यहाँ तक आपको अनवाइंडिंग है कॉल्स में, और राइटिंग 44,500 से लेके 45,000 तक हल्की हल्की राइटिंग है। डाटा अभी यहाँ पे कम है, कोई बहुत मेजर डाटा नहीं है जो आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे पुट जो है दो लाख पैंसठ हज़ार कंट्रैक्ट, यहाँ पे थोड़ी सी राइटिंग है। बाईस हज़ार कंट्रैक्ट फोर्टी फोर नाइन हंड्रेड पे है, यहाँ पे हल्की सी है। फोर्टी फाइव थ्री हंड्रेड तक राइटिंग और फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड पे अनवाइंडिंग, मतलब जो मेजर लेवल है वहाँ पे तो आपको ये अनवाइंडिंग नज़र आई है, बाकी हर जगह एडिशन है। और स्ट्रेंज फोर्टी फाइव थ्री हंड्रेड पे भी जो है एडिशन है, पुट क्लियरली रिटेलर लेके गए हैं। तो एक बार के लिए मेरे को लग रहा है कि ये वाला जो लेवल है ना, यहाँ पे आपको नज़र रखनी चाहिए, मार्केट यहाँ तक पहुँचनी चाहिए अगर रिटेलर दोबारा से गड़बड़ी ना करे। मतलब कल ऐसा ना हो कि वो जो आज लेके गए हैं कल दोबारा से ये करके उनको लगे कि मार्केट का भी बुलिश हो गया, वो दोबारा से यहाँ पे सप्लाई दे दें, फिर ये छः सात लाख कंट्रैक्ट दे दें, तो फिर उस तरह से मार्केट नीचे आ सकती है। बट व्यू आपको पॉजिटिव रखना चाहिए। अगर किसी भी वजह से गैप डाउन मिलता है Banknifty में forty four two hundred three hundred, तो एक बार के लिए बाय किया जा सकता है। और अपसाइड कहाँ पे है? कॉल साइड में तो खा, का, कोई खास ओपन इंटरेस्ट नहीं है, हालांकि कॉल बेच के गए हैं। पुट साइड में आपको जो है आ, कल भी यहाँ पे अगर एक्टिविटी होगी तो Banknifty जो है फोर्टी फोर एट हंड्रेड से फोर्टी फाइव थाउजेंड तक जाने की कोशिश कर सकती है। मेरा व्यू अभी भी बायस है, H D F C bank का ए डी आर भी ऊपर है, ICICI bank का ए डी आर भी ऊपर है। अगर गैप अप हो जाती है 301 पॉइंट फिर तो ये 45,000 तक जा सकती है। लेकिन फिर मैं एक बात आपको रिपीट करता हूँ, Banknifty का डाटा अभी भी मतलब बहुत ही कम है।
इतना कम है कि यहाँ पे नंबर ऑफ़ शेयर्स अगर साठ साठ सत्तर सत्तर लाख होते तो तब जाके आप मान सकते थे कि यहाँ रेजिस्टेंस है कहीं पे। और सपोर्ट में forty five forty four five hundred first support है और उसके बाद जो अगली है, हर लेवल पे आपको सपोर्ट नज़र में आएगी। सोलह लाख शेयर यहाँ पे है, दस दस लाख यहाँ पे हैं, आठ पचहत्तर यहाँ पे हैं, बाईस लाख यहाँ पे है, फोर्टी फोर टू हंड्रेड। इसके नीचे अगर जाती है Banknifty, ये आपको नज़र रखनी, अगर इसके नीचे जाएगी तो अगला लेवल जो होगा फोर्टी थ्री एट हंड्रेड यहाँ पे आ जाएगा। फिर आप यहाँ पे क्लियर कट एडिशन देखोगे जो मार्केट के लिए अच्छा नहीं होगा। लेकिन अगर गैप डाउन मिल जाता है, बाय करके चल सकते हो, गैप अप मिलता है, वेट कर सकते हो, इस लेवल के आसपास कहीं पे जो है शॉर्ट बनता है। डाटा कम है, डाटा पे जो है विश्वास Banknifty में एटलीस्ट मैं नहीं कर सकता। और निफ्टी जो है वो क्लियर कट उन्नीस दो सौ, उन्नीस चार सौ, चार सौ पचास की रेंज जो है कल रह सकती है। हम्म, इसी के साथ वीडियो करता हूँ ख़त्म। दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना, और अगर किसी ने आ, नया अकाउंट ओपन करना हो, demat trading account, Upstox, S S online, तो वो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, लिंक को क्लिक करके आप ओपन कर सकते हो। और हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद।